हेलो गाइज आई हो कि फर्स चेप्टर देखने के बाद आप एकदम मस्त जख्कास और बिंदास होंगे अगर नहीं हो तो आज होने वाले हो 100 परसेंट होने वाले हो आज में लेकर आएक जबरदस चेप्टर जिसका नाम है सेक्षव लिप्रड़क्शन इंफ्लोवरीं प्लांट जनरली प्लांट के बारे में तो बच्चों को कम इंट्रस्ट आता है अगर हीमन रिप्रड़क्शन होता तो बच्चों बहुत जाद इंट्रस्ट आता और सभी क कि बारे में बात कि जाते इंट्रस्ट बहुत कमा आता है जायलसी बाते मारे में बात करे को नेकिन आज एक नेक्शक के बाहर20 आपको सच में बहुत जाल इंप्रस्ट आने वाद है तो इस्टार्ट करते हैं सेक्स्वाल लिप्रडक्शन इन फ्लोवरिंग प्लांट लेट्स इस्टार्ट सबसे पहले एंजी आटीकर देख लाइन लिखी है ओल एंजीयो स्पर्म फ्लोवरिंग प्लांट सो एंड एक्सिबिट सेट्फोल प्लांट जितने भी अंजीयो स्पर्म्स होते हैं अंजीयो स्पर्म्स का मतलब बतार फ्लोवरिंग प्लांट यह से प्लांट जिनको पर फ्लार आएगा और एंज़ीयो स्पर्मetzt फ्लोवरिंग प्लांट Schön and Exhibit सेट्फोल प्रडेक्शन जितने भी फ्लोवरिंग प्लांट होते है सभी सेट्सिवाल प्रडेक्शन करते है इसके बाद कि ए नहीं हमारा इवेंड सिफसोल ड्रप्रप्रशन एवेंड इन सक्ष्छल ड्रप्रदुछ्ट्ट्छन इन प्रोवरी ब्लांड इवेंट्स इन सेक्ष रेप्रड़क्शन इन फ्लोवरी प्लाइब कौन कौन से इवेंट्स होते हैं चैप्टर नंबर वन में हमने पढ़ा था वही सेम बात है थिरी इवेंट्स होते हैं फर्स्ट पिरी फर्टिलाजेशन सेकेंड फर्टिलाजेशन थर्ड पोस्ट फर्टिलाजेशन पिरी फर्टिलाजेशन के अंदर दो इवेंट्स आते हैं फर्स्ट गेमेट्टो जेनेसिस सेकेंड गेमेट्ट ट्रांस्फर गेमेट्टो जेनेसिस के अंदर दो आते हैं फर्स्ट है माइक्रो इस्पोरो जेनेसिस सेकेंड मेगा इस्पोरो जेनेसिस माइक्रो इस्पोरो जेनेसिस से बनता है पोलन गेट्टो जेनेसिस बनता है ओव्यूल और फीमेल गेमेट्ट ट्रांस्फर को हम बोलते हैं पोलीनेशन प्लांट करने गेमेट्ट ट्रांस्फर केसा होगा पोलीनेशन प्लाइशन प्लाइशन केसा होता है प्लाइशन प्लाइशन केसा होता है डबल फटिलाइशन पोस्ट फटिलाइशन के अंदर दो इमेट्ट आते हैं फर्स्ट जाइगोट यहां पर बोलेंगे सीड सेकंड एंब्रियो यहां पर बोलेंगे फ्रूट समझा गया पूरे चेप्टर की के टेबल बना दी मेंने इवेंट्स इन सेक्षल किलाइबट केंदर तीन हैं थर्ड चेप्टर की करनेचा यहां और श liability में पढ़ेंगे फिर फ्रीवादिलाइशन प्रिवेट्यिस्ट केंदर दो हुएट हैं फर्दर दो आते हैं पहले को बोलते हैं माइक्रो स्पोरोगिनिस सेकिंड मेगए स्पोरोगिनिसिस works होता है जिससे पूलनग्रीन बनेगा मैगा इस्पोरोगिनिसिस से क्या बनेगा ओफ्यूड और फीमेल गेमेटवाइट समझ आ गया इसके बाहाद आ प्लांट चेंदर जोशना है पॉलिनेशन के धूह होता है इसके बाद आता है फुरुआजैटि यहां पर जाइगोट क्या है सीड और एम्च्निति पूंज आ गिया प्रेड़ जे झाल, प्रेड़ लागने याटने को परृड़ से हुआने जाओने सीज़े इजो हुआने सीज़ कान्टा सीज़े इजकाई लागने सीज़े जबगाने सीज़े शब भूबा ट। चलो अच्छो सबसे पहले हम पढ़ेंगे structure and events of pre-fertilization structure and events of pre-fertilization structure and events of pre-fertilization के अंदर जैसे कि मैंने पहले भी बताया दो events आते हैं first gametogenesis second gamet gametogenesis के अंदर दो event आते हैं first micro sporogenesis second mega sporogenesis micro sporogenesis जैसे मैंने पहले बताया micro sporogenesis से क्या बनेगा pollen grain और और female female gamet of gamet of gamet transfer को क्या बोलते हैं pollination पॉली नेशन समझ आ गया पुली नेशन पुली नेशन समझ आ गया gametogenesis समझ आ गया next gametogenesis detail पढ़े गया gametogenesis में यह तो बता ढिया कि pollen grain बनेगा माईक्रोश्पोरगेन से लेकिन pollen grain बनता किसके अंदर है मैंने यह तो बता ढिया कि माईक्रोश्पोरगेन बनेगा लेकिन pollen बनेगा किसी structure के अंदर तो detail में वहीं पढ़े हम जो गेम स्थे इंदर है कि आइन रोशीयम दैए रोशी इंडर एंडरोशी मुझा वोलते हैं कि मैलप इप वोलते हैं रोश वीजाओ अब इसके अंदर आता है से इस्टेमन को क्या बोलते हैं मैल पार्ट और ग्रूप ओफ इस्टेमन को क्या बोलते हैं कि ए द्रूसियम क्या वो इंड रोस्य Łूं समझ आ गया इंड रोसियम को हो मेल पार्ट को त्किर गुरूप विस्टेमन पार्थ को या फिर इस्टेमन को द्रूप कुछ भी कह सकते हैं ऐलतकर जालने, मेल पार्ट के है कि था है एट उप कि कि अब देख इसका बनाया है मैंने इस्टेमन का किसका अब इस्टेमन पे अंदर दो पार्ट होते हैं कि वर्स्ट एंथर सेकें फिलामेट एंथर फिलामेट दो पार्ट आते हैं इसके अंदर कि अगराम से समझाओं अच्छे समझना बिल्कूल मैंने यह क्या बताया अंदर और यह क्या बताया फिलामेट अग्ट यह एंथर है यह फिलामेंट है अब इसको मैं यहां से कट करूँगा कहां से यहां से कट करूँगा देखो आए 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 अब देखो मैंने इसे हां से कट कर दिया कट किया एक है ट्रांसवर्स सेक्ष्ण इस्टेमन इस्टेमन इसे यहां से कट कर हुगा यहां से ही से कट करने के बाद इस तरह दिखा रहा हूं समझा गया यहां से ही से कट करने के बाद इस तरह सामने से दिखांगो तो यह सा डाइग्राम बनेगा समय है इस तरह से डाइग्राम बनेगा इस जाइग्राम के अंदर जो यह वाला अंदर वाला इस्ट्रक्चर है इसे क्या बोलते हैं लोग इसे भी क्या बोलेंगे लोग समझाई अब यह जो कवरिंग होती है वाली जो मैं बना रहा हूं इस तरह से चर्वा जो के इसे का बोलते थी का बोलते थीखा जैसे का नाम कि व फिर फृत लोग और जो कवर लोग के ओबर जो कवर है उसे क्या बोलते हैं थीका देखो एक एक कवर यहां पर यह ठीका और दूसर ठीका तो यहां क्या बोल सकते हैं डाइथीस एक लोग यहां पर एक लोग यहां पर दो लोग है तो क्या बोल सकते हैं वाई लोग तो हम यहां पर क्या लिखेंगे अब यहां हम लिख सकते हैं एंथर इज बाइ लोग एंथर कैसा होता है बाइ लोग होता है इच लोग तो थीका है डाइथीसियस यह को एंथर बाइं लोग यह लोग के अंदर दो थीका है एक रहा एक रहा रा तो इस लिख लोग हैग फीका देटीज आ संमझा गिया थिशिंचा कि एंड्रोंच्फियं जिसे मेल पार्ट बोस्कते हैं उसरी बहुताब्प इंथर और फिलामेट् अब से यहां पर डाइग्राम बनाया अब इसे यहां से मैं कट करूँगा एंथर को बीच में से कट करके मैं इस तरह से दिखा रहा हूं इसे कट करके सामने से दिखा को सामने से दिखा को तो किसे दिखेगा इस तरह से दिखेगा इसकंदर जो अंदर वाले दो मुच्छे बनें इस इसैं बोल दो पर यहां पर होग्ट है इसले इसे व्फ बती से बोलेंगे एक लोग के उपर कवर है इस वहाई को लोगतों सब्सक्राइब करा विफ स्पया है मैंने याप इपास में नगे स॑के बैंद रूठीक हर लोग के पास दो ठीक है इसलिए बोलेगे डाइट फीस्य समझा गया है को अब और आप कि डाइग्राम सच्छे समझा जाएगा कि यह वाला डाइग्राम मैंने दुबारा बना है इस डाइग्राम के अंदर इसका नाम क्या है इन्हें बोलते हैं हम माइक्रोस पोलेंजियम माइक्रोस पोलेंजियम यह भी क्या है माइक्रोडेंज़ियम यह भी माइक्रोस पोलेंजियम यह माइक्रोस पोलेंजियम तो में चैनल मैंने यहां बहुत मैं लिख सकता हूं एंथर हैविं फोर माइक्रोस्पोरेंजिया एंथर हैविंग फोर माइक्रोस्पोरेंजिया लोकेटीड एट इच कोर्नर को हर पर माइक्रोस्पोरेंजिया लोकेटीड इच कोर्नर हर कोर्नर पर एक माइक्रोस्पोरेंजिया अंदर जो यह इस तरह से इसकंडर क्या वहा है क्या है यह इस पोरोजीनस टिशू क्या है इस पोरोजीनस टिशू इसके अंदर भी इस पोरोजीनस टिशू है क्या होता है इस पोरोजीनस टिशू होता है इस तो अमजह लिए गए कर दो कर दो कर दो इसके वाद हम लिखते हैं structure of i.e. क्यों मैंने हाँ यहाँ पर डाइग्राम बनाया है कि यह क्या होता है माइक्रोस्पॉरेंजियों अगर मैं जूम करके दिखाऊंगा जूम करके दिखाऊंगा तो यह कुछ इस तरह दिखेगा कि कर अब कि कि यह मैंने डाइग्राम किसका बनाया इस्टेमन के अंदर यह फिलामेंट है यह एंधर है एंधर हो कटकर के मैंने दिखा दिया वो समझ आएगे ना पूरा इसके अंदर क्या होता है माइक्रोइस पुरेंजेम इस तरह से होगा समझ आया यह क्या है माइक्रोइस पुरेंजेम थोड़ा समय जूम करके दिखा है बस माइक्रोइस पुरेंजेम को जूम करके दिखा दिये अभी से और ज्यादा जूम करें एस वाले को थोड़ा और जूम करेंगे माइक्रोसकоп के अंदर इस वाले को माइक्रोसकोब के अंदर देहिए तू किया सा दिखेंगैंगा कि इस तरगा दिएगा इसके लिड़ चाहर लाइगा इसके लिड़ चाहर लेयर होती है माइक्रोस्पेरेंजे में सरांडेड बाइ फोर लेयर्स आउटर लेयर को बोलते हैं एपिडर्मी फिर आता है एंडोथीसियम फिर मिडल लेयर लास्ट में आता है इसको अपर एक कबरिंग होती है इस तरह से इनर्मोस लेगों क्या बोलते हैं टेप एक यह क्या है आउटर लेयर क्या है आउटर लेयर और यह इनर्म लेयर समझा गया जबको सीधा सफंड आई है सबसे फिले मैंने एंथर दिखाया एंथर को यहां से कट किया कट करने को सामने से दिखाया सामने से दिखाने के बाद कुछ इस तरह का दिखता है समझा गया इसमें मैंने बता है लोग होता है डाइटीस होता है उसके बाद यह बोले-बोले मैंने बढ़ाया सब्सक्राइब है तो मैंने वही चीज़ यहां पर लिखी है अब इस माइक्रोस्पोरेंजियम को थोड़ा से जूम करके दिखाऊंगा माइक्रोस्कोप के अंदर तो कुछ इस तरह का दिखेगा इसको लेकर कि यह वाले इस्ट्रक्चर और यह वाले इस्ट्रक्चर दोनो सब्सक्रा होती है एंज्रों सक्करते हैं तो इसके तरह दिखती है का स्रक्चर समझ आइगा जाफ इस प्लंजियम के अंदर इसा उल्यक में मκιम जरू सब्सक्राय। कि झारोटे होते हैं अब यहां पर बात करते हैं के इनका फॉंक्षण क्या होता है अब फांक्शन या फिर रोल है आप जो आउटर लेयर है आउटर लेयर के दो फंक्शन होते हैं या ओते हैं दो फंक्शन होते हैं फर्स्त होता इसका पोटेक्शन सेकिंड दियाई सेंस का मतलब होता है फर्टना इनर मोस लियर इनर लियर का फॉंक्शन होता है न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना इतना समझ आ गिया है समझ आ गिया है नहीं वेली गूट्रिशन प्रोवाइड नेक्स आता है माइक्रोइस्पोरो जेनिसिस माइक्रोइस्पोरो जेनिसिस का मतलब नाम से पतल लग रहा है आप नाम सब्सक्रोश्पोरो जेनिसिस माइक्रोएस्पोरो जेनिसिसिता हूं ведь है म६ कि आंगरेओ कैसे मैंट पूर्ठाया था ằ इसवाले डग्राममने लिक्या है अंदर की तरफ जो है इस्सी पोर्ग इंस टिशु कि आहां है इस पोरोज्वीट्स टिशु को तो मालोकरे निकाल लीए इस कोड़ेंस टिश्वा हुआ अमँद को को यह क्या है इस पुरोजीनस टिशू गुरूप ऑफ टिशू बोलते हैं तो यह क्या इस पुरोजीनस टिशू इस टिशू के बहुत सारी सेल तो एक सेल को क्या बोलते हैं माइक्रोस्पोर मदर सेल क्या बोलते हैं एक सेल कराएं माइक्रोस्पोर मदर सेल समझा गया इस पुरोजीनस टिशू के अंदर बहुत सारी सेल है क्योंकि बहुत सारी सेल मिटके टिशू बनाती है और हर सेल को क्या बोलेंगे माइक्रोस्पोर मदर सेल हर सेल को क्या माईक्रश्पोर सेल आप यह माईक्रोस्पोर मदर सेल के अंदर क्या होगा मियौसिस कर इसमें मियौसिस नहीं कर सो चोने पाद शुंग को ulkले के बाद इसके अंदर क्या होगा अब मियोसिस सेकेंड मियोसिस सेकेंड के बाद चार सेल बनेगी इसे बोलते हम माइक्रो स्पोर समझ आगए सबसे पहले इस पोरजिस टिशू से एक सेल को निकाला उसे बोलते हैं माइक्रो स्पोर मजर सेल उस सेल के अंद्या सबसे पहले मियोसिस फर्स्ट होगा स्टेज को माइक्र स्पोर डायर्ड बोलते हैं आप जो सेल बनी है चार से बनी है हर से क्या बनेगा पूलंग्रेंग तो यहांप में स्ट्रक्चर बना लेता हूं दुबारा यहां पर बना है इससे क्या बनेगा इसके अंदर होगा कर दिविजन होगा है इससे डिफ्रेंशेशन होगा इससे डिफ्रेंशेशन करके चापनेगा पोलंग इसके अधिया है सब्सक्राइब एप सब्सक्राइब सब्सक्राइब आऊपेम इंडेंद माइक्री में इस गणा पढलते न कितने बड़ेंगे चार न की तो इसी बात में निक्ना सुक्त इसमाए नो डाल के लिखे दिखे दम माइक्रोस्पोर मतल सेल प्रोड्यूस फॉर पोलिंग्रेट ठीक है एक माइक्रोस्पोर मतल सेल से चार पोलंग्रेट बनते हैं समझ आ गया नेक्स्ट अब बात करते हैं पोलंग्रेट की इसकी बात करेंगे पोलंग्रेट पोलंग्रेट इसकी सबसे बिर्चाइज की बात करते हैं इसका साइज होता है पच्छिस से पचास न्यूमीटर इन डायमीटर सेकंड वोल ओफ पोलन ग्रेन पोलन ग्रेन को उपर दो वोल होती है कितने होती है दो फर्स्ट एक्जाइन सेकंड इन टायम एक्जाइन किसके बनी होती है इस पोरो पोलन इन टायम किसके बनी होती है प्लस पेक्टिम एक्जाइन का काम क्या होती है रेसिस्टेंद रेसिस्टेंद प्रॉइड करती है इन टायम का फॉंक्षन क्या होता है नूट्रिशन प्रॉइड करना कि या कि कि पोलिंगे जिसे में सब्सक्राइध रख साइज होता है 25 से 55 मिटर इंडाई मेटर से कि मैं फिसे साइनल को पर दे जाइल करते हैं डाज फिप होती है थिफ Dalम लेंस्प वैजंडल एक इंडलिय determ大े णियर इना अने का ब joka कर दूथ है ए आयला पर आउटर लेयर को एग्जाइन्ड बोलते हैं और इनर लेयर को इंटाइन्ड बोलते हैं विप्वात से शब्स्टांस होता है जो बलंगरेंड न को बचाता है एसे बहार का इन्वार्मेंट होता है एकोटेकलि होता है एसे रहे होता है और बहुत साहष जो इन्वारमेट्वमेंट होता उससे बचाता है कूल घ्रेल को समझा गया अभिशा होब इन ही इन ही पिम स्किल बनी होती है क्लिब पेक्टिन उपकार के बनी और से empresas अब हम लिख सकते हैं नोट डाल के कि इस पोरो पोले एपसेंट ओन सम प्लेस ओफ पोलन ग्रेंड पोलन ग्रेंड के कुछ जगा पर इस पोरो पोले एपसेंट होता है सब्वोज ही मैंने डाइग्राम बनाया यह किसका डाइग्राम है पोलन ग्रेंड पोलन ग्रेंड के आउटर वाइड डेयर को क्या बोला मेरे यह है एक्जाइन किसकी बनी है इस पोरो पोलेनिन की बनी है इनर वाइड डेयर क्या है इसके अंदर दो सेल होती है इसे हम बोलते हैं जनरेटिव सेल है इसे हम बोलते हैं तो वैजेटीर्टिव सेल यहां पर यहां पर क्या इस्पोर पोलेनिन एस्ट्रेंट होती है अब आप देखिए यह जो इस्ट्रक्शर यहां पर यहां पर क्या इस पोरो पोलेन एपसेंट है इस पोरो पोलेन यहां पर क्या है एपसेंट है इस पोरो पोलेन यहां पर एपसेंट क्यों है क्योंकि यहां से पोलेन ट्यूब जर्मिनेट होगी यहां से क्या होगाग? यहांसे पोलन ट्यूब जर्मिनेट होगा यहां से पोलन ट्यूब जर्मिनेट होगा इसलिए ह्मकर इसलिए हब इस्पपोलेलीनेशन दोता है डायग्राम मैंने बना किया, पॉलंगेन का डायग्राम आउटर लेयर को एक्जाइन बोलते हैं, इनर लेयर को इंटाइन बोलते हैं, आउटर लेयर इस पॉलेयर के बनी होती है, इनर लेयर सेललोज और पेक्टिन के बनी होती है, आउटर लेयर हाड होती है, जो रेसिस्टे dar अगर यहांपर इस प्रपन्यक्व सकती इसान आगया िवरे लागत हुआ कि अब बात करते हैं आएल ऑफ पौन गें जो पौन ग्रेंिंग्ड ओए है झांथ अरण ऑन ऊत्राly ऌएौर सथिर इनकिनद्व फस कर दो दलग Carry होते हैं और मैं से नहीं सेंटर होते हैं कि ऐसे है्ट छू रिंस्वcost हम दो शेल इस्टेज पोलंगरें दूसरा आता है थिप शेल इस्टेज पोलंगरेंग उथी शेल सेज पोलंगरेंग नाम से पत्य रग रहे हैं इसका वेजिटेटिव सेल वेजिटेटिव सेल और जनरेटिव सेल थीरी सेल स्टेज के अंदर टीन सेल होगी फास्ट वेजिटेटिव सेल दूसरा होता है जनरेटिव सेल लेकिन इसके अंदर जनरेटिव सेल पॉलिनेशन से पहले ही दो मेल के मिट में डिवाइड हो जाती है मेल के मिट यहां भी मेल के मिट चेक है तो यह भी क्या है दोनों सेल है क्या ही समझ आ गया मैंने के बता है टाइपस ओफ पोलन ग्रेन पोलन ग्रेन ओन दा बेस अव सेल के बेस पे पोलन ग्रेन दो तरीके के होते हैं फिर्स्ट टूसेल स्टेज्ट बोलन ग्रेनकि रिसेलिए स्टेज्ट पोलन ग्रेन तो सयलिए नाम से पता लग रहा है इसके एंदार दो सेल हो हिस्ट वेजिटेटिव सेल सेकिंड जन्रेटिव सेल थी सेल स्टेज पोलं के अंदर तीन सेल होती है फर्स्ट वेजिटेटिव सेल दूसर जन्रेटिव सेल लेकिन इसके अंदर जन्रेटिव सेल पोलिनेशन होने से पहले ही दो सेल में डिवाइड हो जाती है मेल गेमिट समझ आ गया जणरेटिक चैस स्पर्चेज दो में डिवाइड हो जाती है दो गयमिट बना लेती है तो दो सेल यहां पर एक सेल यह दी एक दो तीन तीन सेल सेल सैज और यह टू सेल सेल सेज वाले पुन गेन होते हैं इस तो और कितने होते हैं उसे और और धीका ऒठाए इसोरे कितने होते हैं ओलनेंगे समझ चलो नेट्सट बढ़ते हैं हो हम बात करेंगे विएबिलिटी ओफ पोलंग्रेन का मतलब होता है कि पोलंग्रेन कितने दिनों तक जिन्दा रह सकता है कितने दिन बाद वो दुबारा से पोलिनेशन के लिए यूज किया जा सकता है विएबिलिटी के अंदर जो एंसी ए आटी में लिखा है कुछ के अंदर थर्टी मिनट्स होती है कुछ के अंदर मंस ओवर अ मंस लिखा है थर्टी मिनट्स किसके अंदर होती है wheat and rice के अंदर months किसके अंदर होती है Solanasi Leguminasi Solanasi, Leguminasi और Oresi 11th class के अंदर families हमने पढ़ी थी याद है नहीं है कोई दिक्कत नहीं है इतना जाद है इसमें कुछ नहीं है पस नाम याद रखना है कि कुछ angiospum के अंदर जो variability होती है वो होती है 30 minutes कुछ के अंदर होती है वनमध्या उससे जादा समझ आगिया variability का मतलब होती है कि कितने दिन बाद दुबारा pollen grain को pollination के लिए यूज किया जा सकता है कितने दिन बाद pollen grain दुबारा germinate हो सकता है समझ आगि उसे variability बोलते है कुछ pollen grain ऐसे होते हैं जो 30 minutes के बाद खराब हो जाते हैं जिने दुबारा pollination के लिए ज्राइं यूज में किए जबार welcome नहीं हो सकते कुछ यह से होते हुअ मूंन के बाद के बाद उन्हें डूज उस्टाइब में पिंगे नेक्स नाता प्लाड ग्रेंट के तो ए ए यह प्रण बेए पोलन ग्रेंग को पॉलन बेंग के तरह अगर हमें प्रण ग्रेंग के रखना है तो के से रखेंगे इस टोर करने के लिए प्रणे अगर माइनस वन नाइनटी सीच डिग्री सेल्सियस इन लिक्वीड नाइट्रोजन लिक्वीड लिक्वीड नाइट्रोजन में माइनस वन नाइनटी सीच डिग्री सेल्सियस टेमप्रेचर पर हम पोलन ग्रेन को स्टोर करके लग सकते हैं लेबरेटरी के अंदर उसके बाद उसे जो हम चाहें उसका यूज कर सकते हैं जर्मिनेशन के लिए और पोरिनेशन के लिए समझा गया next next हम बात करेंगे benefits and harmful effects of pollen grain benefits and harmful effects of pollen grain समझा गया benefits के बारे में बात करें am a benefit क्या होता है nutrition रिच होता है nutrition रिच होता है nutrition रिच होता है nutrition provide करेगा किस form available होता है available in the form of जाब losing YouTube कि pref एविरेबल होता है ज्यादए एविच्टर्ण कंट्रिघ जरन लिर्स अवियर होता है जन्रम्मों यूज़ करते हैं पर हुर्णिन ही ढें एफ लेट्स हां कि बात करें कुछ पोलंगें ऐसे होते हैं सब्सक्राइब कोज एलर्जी कुछ पोलंगें करते हैं क्या नाम है पोलंगें का पार्ठेमियं पार्थेमियं का दूसर नाम क्या है केरक ग्रास केड़कर पार्थेमियं बोड़ से बोलते हैं क्या इस्तवां डिON कि इसे लिए कुछ पोलन ग्रेंगे इसे होते हैं जो हामफुल इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं क्या काम करेंगे एलर्जी एक्षिन प्रोड्यूस करेंगे सब्सक्राइब बनेफिशिल होते हैं के लिए जरूरी होते सिर्फ वही प्रोड्यूस को खाना चाहिए शुप्लिमेंटर की तरह यूज करना चेह समझा गया हांफुल प्रक्रीं लाइक पार्थेमियंग जिसे ग्र्ट ग्राइस भी बोलते हैं यह हांफुल इफेक्ट क्या क अब बात करते हैं मेगा इस्पोरोजेनेसिस यह बात करेंगे मेगा इस्पोरोजेनेसिस मेगा इस्पोरोजेनेसिस का मत्ला बलता है दा प्रॉसेस रेकी होर्मा मेगा इस पर मदातेद구요 मेगा इस्पोर मदाते यह को कि ऐस्पोर अंग करेंगा है इसे मैं Small MMC से रिप्रेजेंट कर देता हूँ Megasporogenesis का मतलब होता है The Process of Formation of Megaspor from Megaspor Mother Cell Megaspor Mother Cell से किसका बनना? Megaspor का बनना का गिलाता है? Megasporogenesis Microsporogenesis complete हो गया इतना sufficient है Megasporogenesis की बात करते है Megasporogenesis में मैंने क्या बोला? इसके अंदर सबसे पहले एक Single Cell होगी इसके हम क्या बोलेंगे? Megaspor मतलब चैल यह Megaspor मतलब चैल है Megaspor मतलब चैल में क्या होगा? Megasporogenesis first Megasporogenesis first होने के बाद एक से दो में डिवाइड हो जाएगी इसके बाद क्या होगा? Megasporogenesis second क्या होगा? Megasporogenesis second Megasporogenesis second के अंदर चार में डिवाइड हो जाएगी इन चार में से जो three होती है three are degenerate three degenerate three degenerate हो जाएगी तो यहां पर हम नोड में लिख सकते हैं क्या लिखेंगे? during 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 Megasporogenesis during Megasporogenesis one of the Megaspor one of the Megaspor is functional but other degenerate एक functional होती है बाटी तीन degenerate हो जाती है और इसले को हम क्या बोलते है? Monosporic development क्या बोलते है? Monosporic development समझ आ गया? जो भीने डाइग्राम बनाए किसका बनाए? Megasporogenesis Megasporogenesis के अंदर देखो सबसे पहले Megaspor मदर सेल है एक Megaspor मदर सेल के अंदर क्या हो? Muses first Muses first से एक सेल दो में डिवाइड हो गई उसके बाद क्या हो? Muses second 2 सेल चार में डिवाइड हो गई चार में तो डिवाइड हो गई लेकिं तीन डिजनरेट हो गई सिर्फ एक functional है Microsporogenesis में क्या हुआ था? तीनों की तीनों functional थी वो चार की चार functional थी उसके अंदर जो माइक्रोस्पोर टेटराड बना था तीन डिजनरेट खताम हो गई एक functional है इसलिए से हम बोलते हैं Monosporic Development Mono का मतलब होता है Sporic मतलब sport से development होना मैंना बनाई है ना यह क्या है Mega Sports क्या ही है? Mega Sports समझ आ गया? आर Eम्बियो से ऑितमुलते हैं इस Cinema इस गेमेटो फाइज एम्प्रियों से पूरा पूरा क्या बनेगा अब के इसे बनेगा उसे इस ट्रॉक्षर के थुगा बताता हूं मैं डायग्राम के थुग तो सबसे देखो यह ना बनाया था भी इसमें तीन कि अधिया जाए खतम हो जाएगी सिर्फ एक क्या है फंक्ष्णल तो फंक्ष्णल मैंने यहां पर बनाई एक सेल इसके अंदर फर्दर इसेल दीजन इसेल इफरेंशल होने के बाद एक सेल दो नुप्लियस फर्दर होगा एक सेल चार्ड नुप्लियस फर्दर एक सेल कंदर 5 6 7 8 इस सेटेज के आनेक बात इसमें फर्दर इसेल इसन सेल डिफरेंशेशन होगा और एक प्यार सा स्ट्रॉक्षर बनेगा इस तरह का एक इस्टुक्चर ने इसे हम बोलते हैं एक्सेल इसे हम बोलते हैं सिनर्जेड सिल क्या बोलते हैं इसके बाद इसके अंदर फर्दर जो सेल्स हैं उनका अरेंजमेंट होगा और किस तरह का इस्ट्रक्टर दिएगा देखो एक सबर्दस्ट इस्ट्रक्चर सामने आएगा हुआ है है बहुत खुब्सूरत सब कि अब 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 देखो यह क्या है इसके बाद इस्ट्रक्चर बना यह है पोलर निबलियाई यह एंटी पोडाल सेल तीरों एंटी पोडाल सेल यह और यहां पर एक और इस्ट्रक्चर बनता है उसे बोलते हैं फिली फोर्म एप्रेटर्स पिली फोर्म एप्रेटर्स बनता है समझा है और इसे हम बोलते हैं एट निउक्लियेटिड सेवन सेल इस्टेज जो हमारा इसके अंदर आठ नुक्लियेटिड सेल होता है जो इसलिए उसे एक सेल में करेंगे दो निउक्लियस समझाया इसलिए से हम बोलते हैं एट नुक्लियेटिड सेवन सेल सेल स्टेज समझ आ गया आई होग कि आप सब को चेप्टर समझ आया होगा इंट्रस्वीड लगा होगा पहले दर रहे होंगे पढ़ने में एक इंट्रस्वीड लगा होगा झाल झाल